17 सितंबर को देश के प्रधान मंतिर नरिद मोधी का जणम दिन PM नरिद मोधी के जणम दिन को खास बनाएगी BJP PM मोधी के जणम दिन के मौके पर BJP देश भर में कारिकरम करेगी प्रधान मंतिर नरिद मोधी का जणम दिन कुछ ही दिनों में आने वाला है ऐसे में प्रदानमंति नेंद मोदी के जर्म दिन को भारती जनता पार्टी किसी पर्व की तरह मनाने की तयारी कर रही है खासतोर पर पार्टी ने बीजेपी महासचेव अरुन शिंग के नित्रुत में कमेटी भी बनाई है दरसर ये कमेटी ही 15 दिनों के कारिक्रमों की रूप रेखा तयार करेगी मिली जानकारी के नुसार बीजेपी 17 सितमबर से लेकर 2 अक्टूबर यानि गांधी जैनती तक 15 दिनों के लिए कारिक्रमों कायजन करेगी बताये जा रहा है कि पियम मोदी के जैन दिन से लेकर गांधी जैनती तक गोष्टियां, रक्तदान, शिवीर, दलित बस्तियों में सेवा के कारिक्रम, सफाई अभ्यान जैसे कारिक्रमों की योजना है साथ ही पीयम मोदी के जन्म दिन पर युवा मोर्चा और किसान मोर्चा द्वारा भी कारिक्रमों का युजन करवाये जाएगा वही मत परदेश में प्रधानमंति नेल मोदी का जन्म 17 सितंबर को खास अंदाज में मनाये जाएगा बताया जा रहा है कि अगले साल होने वाले विधान समच नौ में अधिक से अधेक लाब हासिल करने के लिए सरकारी युजनाओं का लाब जन जन तक पहुंचाने का भ्यान शुरू किया जा रहा है 31 अक्टूबर तक सभी पातर लोगों को युजना का लाब मिलना सुनिश्चित किया जाएगा कैमेट बैठक से पहले मुख्यमंतिर शीवराज सिंग चोहान ने मंत्रियों और अफसरों को केंद्र राज सरकारों की फ्लैक्शिप युजनाओं का शत प्रतिशत लाब सुनिश्चित करने के लिए कोशिश करने के निदेश दिये हैं उन्होंने कहा है कि प्रतानमंति निदमोदी के जन्म दिन 17 सितंबर 2022 से 31 अक्टूबर 2022 तक हित्रगाही मुलक युजनाओं में हर पात्र को लाब दिलाने के लिए एक बिशेश प्रदेश स्तरिय अभ्यान चलाए जाएगा ये अभ्यान दो चल्नों में चलाए जाएगा पहला चलन 17 सितंबर से 5 अक्टूबर 2022 तक होगा दूसरा चलन 5 अक्टूबर से 31 अक्टूबर 2022 तक संचाहित किया जाएगा